हेलो फ्राइंस आज मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे गूगल जीमेल में आप अपना सिंगनेशर क्रेट कर सकते हैं तो आपको बार-बार सिंगनेशर क्रेट करने के जुरूत नहीं पड़ेगी जबी भी आप मेल लिखेने इसी को भी तो गई सबसे पहले आपको जाना है यहां सटिंग को ओप्शन दिखाई दे रहा है यह वाला इस पे आपको जाना है और यहां जाने के बाद आपको सी ओल सेटिंग्स पर जाना है और उसके बाद you have to scroll down, scroll down and scroll down, so you won't see any option here अभी, यहाँ कोई option दिखाई देड़ा आपको, नहीं है वो option, so you give options का होता है, यहाँ में लिगानी चाहिए, यहाँ आपको एक option दिखाई देगा, signature का, चिक है, तो यहाँ आभी हमारा कोई signature आड नहीं है, तो हम signature आड करेंगे आप, so कैसे करेंगे signature add, आपको click new पर click करना होगा, और यहाँ आपको अपना signature डालना होगा, कुछ भी डाल सकते signature जैसे की, जैसे की अब आप उना नाम डाल सकते है, अकाश, शोहान, और उसके बाद, आपका यह signature इसमें add हो जाएगा, और साथ में, यहाँ आप और भी ले सकते ह है, तो यहाँ साथ में, आपको यहाँ sensor भी मिलता है, तो यहानि कि आप जो signature create कर रहे है, उसको हम design भी कर सकते है, like सबसे पहले हमें इसे bold रखना होगा, यहाँ आपना signature बना सकते है, basically, ठीक है, पर एक खिलिक करा, new create, आनन, sorry, आकाश, आकाश, शोहान, इसे पहले create करेंगे, specify the name of the signature, उसके बाद आप यहाँ आपने detail डाल सकते है, जैसे key, phone number यहाँ डाल देना है, आपको, या फिर address डाल सकते है, अगर आपको address भी add करना है, या फिर अपना जो भी designation post है, वो डाल सकते है, या फिर अपनी, जो भी आपको लिखना है, और for, औ जालना है, तो आप यहाँ से set कर सकते है, और reply forward में भी आप यह add कर सकते है, और new email के लिए भी आप इसे use कर सकते है, तो आप, so insert signature before the quotes in the reply, and remove line that preceded, so आप इसे enable कर सकते है, ठीक है, और इसे हम इसे bold कर देंगे, total दोनों को, और यहाँ आप अपना phone number डाल सकते है, और अगर आपको इसको change करना है, color, color भी change कर सकते है, if you want, if you want to make it blue, so you can make it blue as well, so यहाँ से blue भी बना लेंगे, ठीक है, so और यहाँ अगर आपको अपना, जैसा अगर आप students है, तो आप अपना college का नाम भी डाल सकते है, IIT Delhi, like this, ठीक है, और यह आपको डालने की जरुत नहीं है, आप आपको डाल सकते है, IIT Delhi, like you are a student of C, IIT Delhi, and this CSE, so you can write like this, and you can also write your roll number, if you want, if you are sending a mail to your, usually send your mail to your faculty or to any concern department, so you can write such things, okay, and once you set, just set it, fine, so if you want to create another, so you can name it, as well, so yeah, so let's click on new, so easily switch, easily switch between different signature, fine, so here, so here, what is the option, so here, mail डालेंगे, signature का option आपको मिलेगा, अपने आप एड़ हो जाना चाहिए, अब यहां signature हमें add करेंगे, मैंने signature अभी add हो गए, पहले, save करना पड़ेगा, पहले से save करना होगा, once it is saved, अब, अब create करेंगे, एक new mail, ठीक है, और यहां हमारा आगया, पहले से, ठीक है, तो यानि कि आपको यहां आपको नाम भी डालना होगा, यानि कि यह नाम इसमें नहीं आएगा, आपको वापिस से जाना है, all setting में जाना है, इससे minimize कर देना है, और वापिस से signature बने जाना है, और यहां आपको अपने details डालने है, जैसे कि यह signature का नाम हो जाएगा, और signature, usually, ठीक है, और यहां आप अपना नाम डाल सकते है, अकाश, शौहान CSE student, or you can write your role number here, like this, 2201-210, ठीक है, तो यहां, आप यहां इससे save करेंगे, आप इससे, so that is, that was the name of the signature, उसके बाद, आप signature और usually add करेंगे, ठीक है, और आप उसे italic में भी डाल सकते है, इससे italic और better लगता है, अब हमारा जो यह है, mail, इसको draft करेंगे, और again हम create करेंगे, आप देखेंगे, यहां हमारा पूरा signature आ रहा है, और यहां हम आपना mail डाल देंगे, जिसको भी आपको send करना है, यहां आपको subject हो जाएगा, if you want to add cc और bc, so cc basically क्या होता है, अगर हमें carbon copy vision होता है, अगर हमें एक ही mail की copy भेज नहीं है, और different different लोगों को बिना बता है, तो आप bc, cc से चूज करेंगे, ठीक है, black carbon copy, यहां आपको पता होगा, और अगर आपको spell checker use करना है, यहां smell checker use कर सकते है, तो these are the basic things, you can see, so yeah, that's how you can do it, I hope you like it, and अगर को इड़ा है, you can ask me in comment section, see in the next video, till then, bye-bye.